नमस्कार, जनतंत्र टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र भाटी। एक फरवरी को देश का आम बजट आने वाला है। बहुत सारी उम्मीदें हैं उससे कि आखिरकार सरकार इस बार बजट को लेकर क्या कुछ बड़े ऐलान करती है। साथ ही साथ स्थिति जो इस वक्त देखने को मिल रही है, देश का अन्नदाता कहे जाने वाला किसान आज सड़कों पर उतर गया है और गणतंत्र दिवस के मौके पर जो तस्वीरें देश ने देखी उनको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। कई बड़े अहम सवाल हैं, आज उन्हीं तमाम सवालों को लेकर हम चर्चा करेंगे और आज हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर उद्योगपति Sanjay Dalmia जी। डालमिया साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने का।
डालमिया साहब, अगर मैं आपसे बात करूं, जिस तरह की तस्वीर आज देखने को मिल रही है, किसान सड़कों पर है, लेकिन 26 जनवरी को नहीं भुला सकते हम। वहां पर जिस तरह का जश्न मनाया गया, लेकिन उसके बाद तस्वीर बदल गई। किसान इकट्ठा हुए और लाल किले पर चढ़ गए और वहां का नज़ारा बेहद दुखद रहा। क्या कहेंगे इस पर आप?
देखिए, एक बात मैं एकदम साफ बोल दूं, मेरे देश का किसान इस हुड़दंगबाजी में कभी भी शामिल नहीं हो सकता है।
जी जी।
उसको आप ले जाएं, कुछ क्या बोल के ले जाएं, तो उसके जो नेता लोग हैं वो उनको, किसानों को खदेड़ के लेके आए पंजाब से, कुछ हरियाणा से, पूरे देश से किसान भी नहीं आए, और उनको बोला गया कि हम आपको ये एक दिलवा देंगे।
जी। हम्म। हम्म।
उन्होंने डेढ़ महीना दो महीना तक वहाँ पे रहे वगैरह, और बहुत चीज़ें गवर्नमेंट के सामने रखी। गवर्नमेंट ने उसमें कुछ चीज़ों पे माना भी, और वो तीन लॉज के बारे में उन्होंने कहा ठीक है, आपको अगर नहीं पसंद है तो हम डेढ़ साल के लिए इसको सस्पेंड करते हैं, बाद में बात करके बीच में देख लेंगे, जब तक जो आपकी इमीडिएट प्रॉब्लम है उसको हम सॉल्व करते हैं।
जी।
तो उसमें जो अमेंडमेंट्स वगैरह थी सब उन्होंने मान ली, कुछ अमेंडमेंट्स मानी। असली समस्या वो नहीं है। असली समस्या ये है कि जो बेसिक सरकार का मंतव्य है वो ये है कि जो किसान और उपभोक्ता के बीच में मिडल मैन नहीं होने चाहिए, ताकि किसान को अपनी लागत का सही मूल्य मिले।
ठीक है, ठीक है।
यही गवर्नमेंट का पर्पस है कि मिडल मैन बीच में नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब मुझे मालूम है, आप लोग सबको पता है, मतलब दो रुपए का प्याज या चार रुपए का प्याज किसान को मिलता है।
जी,
हम आप कितने रुपए में खरीदते हैं आलू और प्याज? बीस बीस तीस तीस चालीस चालीस रुपए में।
चालीस पचास रुपए किलो, बिल्कुल।
उसका बीज का कहाँ जाता है?
किसान को तो नहीं मिलता, किसान को मिलना चाहिए वो। आप अगर बीस रुपए देते हैं तो कम से कम दस पंद्रह रुपए तो किसान को मिलना चाहिए ना, पर नहीं मिलता।
लेकिन डालमिया साहब, दरअसल सवाल यहाँ पर यह खड़ा होता है कि जिस तरह का बिल सरकार लेकर आई उसमें यह कह दिया गया है कि किसानों को छूट मिलेगी, वो कहीं पर भी जाकर अपनी फसल को बेच सकते हैं। दूसरी बात उसमें यह कह दिया गया है कि उनसे डायरेक्टली खरीद सकेंगे उनकी फसल को, तो ये भी कोई खोट नहीं है। आप मानते हैं कि इस बिल में कोई ज़्यादा कमी नहीं थी? सरकार ने जो बिल लेके आई है, किसान जिसको बदलने की बात कर रहे हैं वो किसानों के दिमाग की उपज नहीं है? आप ऐसा कुछ कहना चाह रहे हैं कि इसके पीछे कुछ साजिश है?
मैं बिल्कुल यही कहना चाह रहा हूँ। मैंने कुछ मेरे मित्र हैं, मेरे परिवार के लोग हैं, वो फार्मिंग करते हैं, मैंने उनसे बात की, और आज नहीं, तीन चार महीना पुरानी बात है, और वो पढ़े लिखे हैं और थोड़ा बहुत राजनीति में भी दखल रखते हैं, मेरे रिश्तेदार हैं, दूर के रिश्तेदार हैं।
जी। जी।
मैंने उनसे पूछा, मैंने बोला ये बिल के बारे में बोलो क्या? बोले भाई साहब मेरे को तो बड़ा फ़ायदा हो गया, मैं अब कहीं भी ले जा सकता हूँ अपनी फसल। पहले मंडी में जाना पड़ता था दस किलोमीटर बीस किलोमीटर, अब मैं दो किलोमीटर पे भी अगर कोई अच्छा ग्राहक मिल जाए तो मैं बेच सकता हूँ। तो मैंने कहा फिर इसमें क्या लफड़ा है? तो बोला कि भाई साहब वो पता नहीं लोग समझ नहीं रहे हैं या उनको समझा नहीं रहे हैं या आ, कौन उनको गुमराह कर रहा है। तो अब वो राजनीति में है वो शख्स, और अच्छी राजनीति में है, और बचपन से राजनीति में, मतलब यूनिवर्सिटी से राजनीति में है।
जी।
और वो बोला कि मेरे को समझ ही नहीं, क्यों नहीं, मुझे भी ये नहीं समझ में आती है कि जो किसान के फ़ायदे की चीज़ है वो क्यों आप मना कर रहे हो भाई। तो वो समझाने मतलब ये है कि बीच में कोई ना कोई ऐसा एलिमेंट है मिडिल मैन जिसका इंटरेस्ट फैक्ट हो रहा है, वही इसके पीछे है।
डालमिया साहब, जो कि राजनीति का जिक्र आपने कर दिया है, तो राजनीति से एक बात ये भी निकल कर आती है कि जिस एक पार्टी से आप राज्यसभा सांसद रहे थे वही पार्टी इस बिल को गलत बता रही है। अगर मैं बात करूं अभी की, तो अखिलेश यादव लगातार कह रहे हैं कि किसानों पर साहब अत्याचार हो रहा है, किसानों के साथ बहुत गलत हो रहा है और सरकार इस काले कानून को वापस ले। तो क्या कुछ जो एक नीति थी, जो आइडियोलॉजी थी पार्टी की, जिससे चूंकि आप भी जुड़े थे, वो बदल गई है?
बदल नहीं गई है। अब मैं क्या बतलाऊँ आपको, अखिलेश को मैंने जब वो मुख्यमंत्री था, मैंने उसको एक शुगर इंडस्ट्री के लिए बना के दिया था, और उसने एक कमेटी भी बनाई थी जिसमें मेरे को उसका मेंबर बनाया था। मेंबर क्या, मैं हेड ही था उस कमेटी का, कि कैसे शुगर इंडस्ट्री का रिफॉर्म किया जाए यूपी में।
जी। ठीक है।
और मैंने उसको पूरा बना के दिया, जिसमें ये हुआ कि जो आज किसान को पैसा मिल रहा है गन्ने का, उससे कहीं ज़्यादा उसको पैसा मिलेगा। और वही जो अमूल टाइप का मैंने बनवा के दिया था उसको, और वो तैयार भी हो गया था। और उसने मेरे से कहा कि हम तो ये करने जा रहे हैं, और मुझे उसने बोला कि हम हफ्ते भर में ये करेंगे, आपने सबसे बात कर ली? मैंने कहा मैंने सबसे बात कर ली है, इंडस्ट्रीज लोगों को भी मैंने कुछ शुगर वालों को बुलाया, मैंने कहा देखो ये आपके फ़ायदे की चीज़ है, क्या हुआ बीच में भगवान जाने।
जी।
मेरे को बोलता है कि मैं इसलिए आपसे बोल रहा हूँ कि जो बात सही है। मेरे को बोला कि भाई साहब इस साल नहीं अगले साल करूँगा। मैंने कहा अगले साल तो रहेगा जब करेगा ना भाई। तो बस यही हुआ, नहीं आया। और वो आता तो लाखों किसानों का फायदा होता, खाली यूपी यूपी में।
क्या अब ये वो समाजवादी पार्टी नहीं बची जो नेताजी के समय की समाजवादी पार्टी थी?
नेताजी नहीं, डॉक्टर साहब के वक्त की, डॉक्टर लोहिया होते हैं तो वो इसको हंड्रेड परसेंट कराते। डॉक्टर साहब का ये था ही क्या, एक तो वो उपभोक्ता के लिए था कि आपकी जो किसान को ड्योढ़ा मूल मिलना चाहिए, डॉक्टर साहब बोलते थे कि उसकी लागत का ड्योढ़ा मूल मिलना चाहिए।
जी।
यही नरेंद्र भाई ने आज बोला, आज मतलब जब बोलना शुरू किया कि I will see that the farmer gets fifty percent more than the cost.
जी।
ये डॉक्टर साहब बोलते थे कब, सिक्सटीज़ में। तो नरेंद्र भाई उसी की बात कर रहे हैं।
लेकिन लेकिन डॉक्टर लोहिया को तो एक तरीके से कॉपीराइट मानती है समाजवादी पार्टी।
तो मानती है, पर अगर उनकी बात चल, उनके पद चिन्हों पे चले जब तो बात है ना, पद चिन्हों पे चलना नहीं, खाली नाम इस्तेमाल करना, समझ है नहीं, नहीं समझे तो क्या करें। मैंने उसको, मैं आपको बता रहा हूँ कि आउट ऑफ कंटेक्स्ट, बट जब वो 370 वाला बिल पास हो रहा था लोकसभा में, तो अखिलेश ने वॉकआउट किया, अखिलेश ने खिलाफ वोट दिया लोकसभा में,
जी। जी। हम्म।
या राज्यसभा में दिया होगा, I don't know, Rajya Sabha में दिया, सॉरी।
जी, राज्यसभा मेंबर, हाँ।
फिर मेरी, मैंने बात की, मैंने कहा तुमने ये 370 के खिलाफ वोट दिया है? बोला हाँ। मैंने कहा तुम डॉक्टर साहब की बात करते हो, डॉक्टर साहब का पूछ लो, डॉक्टर साहब ने कहा था 370 हटना चाहिए।
हम्म।
बोला अच्छा मुझे पता नहीं। मैंने कहा पता नहीं तो पता कर ले। तो बोला राज्यसभा में अब क्या करोगे, तुमको नहीं करना चाहिए ये। तो फिर उसने राज्यसभा से वॉकआउट किया और मेरे को मैसेज भेजा, I have walked out of Rajya Sabha, मैंने वोट नहीं किया उसके खिलाफ। तो ये तो बात है, जब उनको पता ही नहीं है डॉक्टर साहब क्या चाहते थे तो फिर वो क्या नीति चलाएंगे। तो डॉक्टर साहब की बात जब मैंने कही तो वो मानी मेरी बात उसने।
जी, खैर कश्मीर पर भी जिक्र करूंगा आपसे, चूंकि कश्मीर को लेकर भी आपने कहा था, शायद अंबानी के बाद आप ही नहीं थे जिन्होंने कह दिया था कि आप वहां पर निवेश करेंगे, उसके बारे में चर्चा करूंगा। लेकिन जरा लाल किले के बारे में हम बात कर लेते हैं। लाल किले पर जिस तरह से किसान वहां पर उपद्रव मचाया उन्होंने, आपको लगता है इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए?
देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरा किसान ये नहीं कर सकता। अब किसान के नाम पे कोई भी, ये कौन लोग हैं तो कौन जाने, ये देश के लोग नहीं हैं, देश प्रे, देश हित के लोग नहीं हैं ये।
फिर ये कौन लोग हैं?
जिन्होंने ये उपद्रव किया वो किसी हिसाब से मेरे देश के किसान नहीं होते। मेरा देश का किसान शांति प्रिय किसान है और पिछड़ा हुआ है और उसके साथ अन्याय हुआ है अभी तक। सेवेंटी ईयर्स, सेवेंटी फाइव ईयर्स की बात नहीं, पहले भी अन्याय हुआ है। जब जब लगान अंग्रेज सरकार बढ़ाती थी तो वहाँ पे कदर मच जाता था।
पर जो भी है तो उनको अगर कोई बोले कि हम आपको ज़्यादा पैसे दिला देंगे, आगे बेचारे। अब ये थोड़ी उनको पता था कि इस तरह से उपद्रव होगा।
डालमिया साहब, अगर बात करें राकेश टिकैत हैं, नरेश टिकैत हैं, लेकिन इनसे पहले की बात करें तो बाबा महेंद्र टिकैत थे, किसानों की बात करते थे। क्या आपको लगता है कि किसान यूनियन, जो भारतीय किसान यूनियन किसानों के हक की बात करती है, किसानों की लड़ाई लड़ने की बात करती है, वो भी बदल चुकी है अब?
देखिए, राकेश टिकैत चुनाव लड़े थे, कितने वोट मिले थे उनको? अगर किसानों के इतने बड़े हिमायती हैं तो किसानों के वोट तो उनको मिलने चाहिए थे ना। तो किसानों भी नहीं मानते कि ये उनको हिमायती है। कोई उनको पकड़ के ले आए किसानों को कि मैं तुमको ही दिला दूंगा तो भीड़ इकट्ठी हो जाएगी, आप भी ले आओ तो आपको भी भीड़ मिल जाएगी, आप किसान नेता ना भी हो तो भी, भी मिल जाएगी, मैं ना हूँ मेरे को भी मिल जाएगी, पर मैं ना करा पाऊँ फिर क्या होगा? यही होता है, ये हमेशा प्रॉमिस करते हैं, करते कुछ नहीं है किसानों के लिए, खाली अपनी रोटी सेकते हैं। जब भी तो ये चुनाव लड़ते हैं तो हार जाते हैं उसमें, और बुरी तरह हारते हैं।
डालमिया साहब, पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा था जय जवान जय किसान, ये नारा दिया था, लेकिन जरा स्थिति को समझिए और जानिए कि देश का जवान और देश का किसान आमने सामने खड़े हो गए, आमने सामने एक दूसरे के ऊपर लाठी उठाकर बात कर रहे हैं। क्या बयां करती हैं तस्वीरें?
वो आप किसान बोल रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ किसान है ही नहीं वो। किसान कोई नहीं खड़ा हुआ, किसान के नाम पे जिनको देश के खिलाफ काम करना है वो खड़े हो गए। किसान तो कोई हो ही नहीं सकता है।
ठीक है डालमिया साहब, एक और अहम सवाल आपसे जानना चाहूँगा, चूंकि जब जब लाल किले का जिक्र होता है तो डालमिया ग्रुप चर्चाओं में बन जाता है। जिस दौरान आपको जिम्मेदारी दी गई थी डालमिया भारत ग्रुप को कि आप रखरखाव की उसको संभाल ले संभालने के लिए कि लाल किले का पाँच साल की आपको जिम्मेदारी दी गई थी। हाल ही में कांग्रेस के नेता हैं प्रमोद तिवारी, उन्होंने कह दिया कि अगर इस लाल किले का निजीकरण नहीं होता तो यहाँ पर भारतीय सेना इसकी सुरक्षा में होती और ये सब उपद्रव वहाँ नहीं होता। स्थिति को किस तरह से स्पष्ट करेंगे आप?
डालमिया भारत को जो वहाँ पे काम मिला है वो ये है कि वहाँ पे देख रेख का खबर खाली, सिक्योरिटी का उनका कोई लेना देना नहीं, सफाई का काम मिला खाली कि सफाई ठीक रहनी चाहिए और उसका कोई पैसा वो चार्ज नहीं करते हैं।
जी। जी।
उनका जो सी एस फंड है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसमें अलाउड है तो वो उसमें करते हैं। कल को मैं अगर मेरे को मिले कॉन्ट्रैक्ट, मेरे को कोई बोले कि ताजमहल का आप करना चाहते हैं, अगर भारत सरकार बोले तो मैं अगर करना चाहूँगा तो मेरे को भी उसी टर्म्स में मिलेगा कि आप सफाई वफाई आप करिए, सी एस आर फंड से आप दीजिए, हम आपको पैसे कुछ नहीं देंगे, आपका राइट कुछ नहीं है वहाँ पे कि ये नहीं है कि वहाँ पे कोई फंक्शन होगा तो आपको ज़रूर बुलाया जाएगा। ऐसे उसमें वो लाइट एंड वो शो होता है लाल किले में, तो ये थोड़ी है कि डालमिया भारत ग्रुप के लोगों को पास मिल जाते हैं कि आप जाके बुलाइए, या पास दे देते हैं कि आप किसी मर्जी को बुला लीजिए, उनका कोई राइट नहीं, खाली सफाई करने का राइट है। जहाँ से प्रमोद तिवारी जी का सवाल है, वो मेरे बड़े अच्छे मित्र हैं, मेरे को अच्छी तरह जानते हैं, और ये जो बोल रहे हैं वो मुझे पूरा यकीन है, हंड्रेड परसेंट नहीं, हंड्रेड एंड वन परसेंट Pramod Tiwari की भाषा है ही नहीं है। ये तो उनको कोई पीछे से बोल रहा है।
एक तारीख को बजट आने वाला है, क्या कुछ सरकार से उम्मीदें हैं? सीधी बात करते हैं Dalmia साहब, एक तारीख को बजट आ रहा है देश का, किस तरह से देखते हैं, किस तरह का बजट होना चाहिए?
देखिए, मैं एज अ भारतीय बोल सकता हूँ, Not as a उद्योगपति, सीधी बात, क्योंकि हो सकता है भारत का इंटरेस्ट और उद्योगपतियों का इंटरेस्ट में कोई फ़र्क हो सकता है, हर एक का अपना अपना इंटरेस्ट होता है।
जी। जी। हम्म। बिल्कुल।
मैं ये चाहता हूँ पर्सनली कि जो बजट में पहले दिन बजट से कुछ नहीं होता है, पर एक उस तरह की रास्ते पे हमको चलना है।
जी। हम्म।
वो जो आत्मनिर्भर भारत है, मैं नरेंद्र भाई की वो नहीं बोल रहा कि नरेंद्र भाई ने बोला इसलिए आत्मनिर्भर भारत, मैं ये बोल रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मेरा जो रूरल इंडिया है उसके पास इतना पैसा आ जाए।
हम्म। हम्म।
अब उन्होंने छः हज़ार रुपये जो हर फार्मर को दिया है एज अ, तो उसका फ़र्क पड़ता है।
जी, एनुअली। बिल्कुल।
परचेजिंग पावर, ये इकोनॉमिक्स का नियम है। देखिए, मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
इकोनॉमिक्स का नियम है कि जो परचेजिंग पावर है वो लोगों के पास पहुंचेगी तभी तो वो खरीदारी करेंगे। जब वो खरीदारी करेंगे तो चाहे वो एग्रीकल्चर की खरीदारी करें चाहे इंडस्ट्री की खरीदारी करें, खरीदारी से ही उद्योग चलते हैं। अगर आप उद्योग बना दें और खरीदने वाला कोई नहीं है तो वो उद्योग चलेगा कितने दिन?
बिल्कुल।
तो वो पैसे जितनी हद तक रूरल इंडिया प्लस जो गरीब है या मिडिल क्लास है उसके पास जितना पैसा आएगा वो खर्च करेगा।
हम्म। हम्म।
और वही हमारा बजट में होना चाहिए कि उनको किस तरह से इंसेंटिवाइज किया जाए कि वो खर्च करें।
जी। हम्म।
जितने दिए जा रहे हैं दुनिया भर में, जब अठारह में 2008 में अमेरिका में गड़बड़ हुई थी तो वो जिसको पैसे देते थे लोगों को कि आप खर्च करिए।
हम्म। जी।
अब जो 1.9 ट्रिलियन है वो भी वही चीज़ है, और है क्या जो बिडेन, बाइडन साहब दे रहे हैं, चीज़ वही है, हमने भी दी है। नरेंद्र भाई ने सबसे पहले देना शुरू किया कि इतने पैसे हम देंगे, 20 लाख करोड़ का जो भी है अलग अलग तरीके से दिए।
जी।
तो वो मतलब यही है कि लोगों के हाथ में पैसा आना चाहिए।
जी Dalmia साहब, जिस तरह से वैश्विक महामारी से पूरा विश्व गुजर रहा है, हिंदुस्तान की बात करें तो बहुत ज़्यादा, लेकिन यहाँ पर क्या कहेंगे ये सरकार की, हमारे वैज्ञानिकों की कामयाबी के बारे में कि वैक्सीन जिसका जिक्र लगातार लंबे समय से किया जा रहा था, दुनिया का कोई ऐसा देश नहीं था जो इसके पीछे नहीं पड़ा हुआ था, लेकिन कह रहे हैं कि हिंदुस्तान की वैक्सीन सबसे सफल वैक्सीन मानी जा रही है।
हम तो वैक्सीन में नंबर वन वैसे भी रहे, right from day one. We are the largest producer of vaccine, not only for this. Overall अगर देखा जाए India is one of the largest producer of vaccine, but that's not the point. तो पॉइंट ये है कि यस, हमारी क्षमता जो है, हमारे वैज्ञानिकों की क्षमता, हमारे लोगों की क्षमता, इसको आप कम मत तोला करो, बहुत क्षमता है इनको, इनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। जब भी इनको जाके नासा चलाना पड़ता है, नासा बिना मेरे देश के लोगों के चल सकता है क्या? नासा इंग्लैंड की सारी की सारी नेशनल सर्विस मेरे लोग चला रहे हैं बाय एंड लार्ज।
लेकिन डालमिया साहब, यकीन तो हमारे देश के राजनेता ही नहीं करते। जो विपक्षी दल हैं वो कोई कह देता कि बीजेपी की वैक्सीन है, कोई कह देता कि भरोसा नहीं है, कोई कहता है ट्रायल नहीं हुआ है। ऐसे लोगों का क्या किया
उनके सारे बच्चे बाहर पढ़ते हैं। तकलीफ तो ये है ना, उनको इस देश में भरोसा ही नहीं है। अब आप कश्मीर के अलगाववादियों का देख लीजिए, आपने, आपको तो जर्नलिस्ट, आपको तो पता होना चाहिए, जितने ही अलगाववादी सबके बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं।
जी।
किस लिए भाई? तुमको कश्मीर चाहिए तो कश्मीर में तो पढ़ाओ बच्चों को, नहीं बच्चे तो मेरे बाहर पढ़ेंगे। जो वहाँ के <clears throat> Kashmiri बेचारे गरीब कश्मीरी हैं उनको पढ़ने नहीं देने का, क्योंकि उनका स्कूल बंद कराना है, उनको कॉलेज बंद कराना है, उनका रोज का काम बंद कराना है। मेरे बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं, वो खुश हैं। ऐसे लोग देश चलाएंगे।
नहीं, बड़ा सवाल है, वाकई बड़ा सवाल है। लेकिन आपने, आपने, आपने पहले जिक्र किया था कि चूंकि रोजगार का कश्मीर के अंदर आपने रोजगार की शुरुआत की थी पहले, लेकिन आपकी कुछ यूनिट्स हैं जो बंद भी वहाँ पर हो चुकी हैं। आपने कहा था इनको शुरुआत करेंगे ताकि रोजगार मिलेगा वहाँ के युवाओं को तो पत्थर नहीं उठाएंगे, तो इसको लेकर कुछ आपने कदम आगे बढ़ाया?
मैंने अभी तक सच्ची में अभी तक उठाया नहीं, पर मेरे जहन में है वो।
जी।
मेरे कुछ प्लान में कश्मीर माने जे एंड के, वो अलग अलग हो गए, वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
जी। हम्म।
मेरी जम्मू में यूनिट है एक, वो बंद पड़ी है, ठीक बात है, मुझे उसको चलाना है। और मैं कोई आपको समय का निश्चित नहीं बोल सकता कि कितने महीनों में चलाऊंगा, पर मेरे को चलाना है। दो हज़ार इक्कीस बाईस में हंड्रेड परसेंट उसको चलाने का है मुझे। साथ में मेरा दिमाग में कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर के लिए मेरे को बहुत चीज़ें करने का मेरा प्लान है। मैं अभी तक कर नहीं पाया, सच्ची बात है वो, क्योंकि मैं और कामों में यहाँ पे बिज़ी हो गया। मैं कश्मीर को हिंदुस्तान का पार्ट मानता हूँ, इसलिए मैं इंडिया में बिज़ी हो गया। Kashmir is part of mine, there is no doubt in it, nobody can take Kashmir from us, it is ours.
Yes.
तो वहाँ पे भी हमको काम करना चाहिए। और ये बात सही है कि वहाँ पे अगर काम मिलेगा तो ये बंद हो जाएगा ये सब, और काफ़ी हद तक बंद भी हो गया है।
जी।
ठीक है, अभी तक हंड्रेड परसेंट जिसको बोलते हैं कि जो आपस की जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो शायद शायद पूरा नहीं आया है। मैंने सुना है बहुत लोग बोलते हैं कि वो कॉन्फिडेंस लेवल अभी भी नहीं आया है, एक साल हो गया थ्री सेवेंटी को हटे, थर्टी फाइव ए को हटे, पर ठीक है एक साल में नहीं आया। मुझे आप बतलाओ, सत्तर साल से जो बकवास हो रही थी, गंद फैली थी, क्या एक साल में आप ठीक कर देंगे?
संभव नहीं है।
तो टाइम लगेगा, समय तो दो ना, करने तो दो, फिर दंगा फसाद।
वह वो आ, कभी कुछ बोल देती है, कभी वो कुछ बोल देता है फारूक। सारे रिजेक्टेड लीडर्स, और माफ़ करिए मीडिया को क्या हो गया है, वो रिजेक्टेड लीडर्स की बात तो छाप देंगे, मेरी आपकी नहीं छाप, आप तो खैर मीडिया में हैं, पर हमारी नहीं छापेंगे।
जी।
अगर मैं ये बोलूं कि ये फारूक दोगला आदमी है और ये महबूबा ट्रेटर है, तो वो नहीं छापेंगे।
नहीं, आप बेबाक बोल सकते हैं, मैं चलाऊंगा इसको।
आप तो चला देंगे, पर ये जो देश का जो क्या बोलते हैं लिटियंस मीडिया, वो नहीं छापेगा, वो तो फारूक छापेगा, महबूबा छापेंगे।
जी। जी।
तो यही तो सवाल है, हमारी आवाज़ तो छापेंगे ही नहीं, और हम तो बोलने को तैयार है। हम हमको कोई बोले मैं तो फारूक, अरे भाई तेरी डॉटर कश्मीर से बाहर शादी हुई, कश्मीर में नहीं हुई, कश्मीर के बाहर हुई, वो उसका हक है, उसको तो तूने थर्टी फाइव ए ने प्रॉपर्टी से बेदखल कर दिया कि उसको नहीं मिल सकती, औरत है।
हम्म। जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
और तेरी बीबी जो कि विदेशी है, क्योंकि तेरे घर में शादी हुई है, तू उसका हस्बैंड है, उसको तूने वो राइट दे दिया, एक विदेशी को राइट दिया तूने जमीन खरीदने का, और अपनी बेटी को बेदखल कर दिया। अगर तुम्हारे अंदर जरा भी इंसानियत है और जरा भी तुम्हारे अंदर जज्बात है, तो क्या तुम ये बोल सकते हो किसी को कि बेटी को बेदखल करना, विदेशी लड़की को शादी करके उसको वो सारे राइट दे देना, ये कौन सा न्याय है? फारूक साहब समझा दीजिए। मैं ये बोलूँगा ना, छापेगा नहीं लिटियंस हो।
भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुस्लिम की राजनीति करती है, मुस्लिमों को दबाया जाता है, यहाँ पर अल्पसंख्यक को एक वो महत्वपूर्ण स्थान नहीं दिया जाता या नहीं दिया जा रहा है जो कि होना चाहिए था। क्या आपको लगता है कि वाकई ही हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ हिंदू मुस्लिम कार्ड खेला जा रहा है?
देखिए, हिंदू मुस्लिम कार्ड खेला जा रहा था, जितने पुराने थे ये ये सारे हिंदू मुस्लिम कार्ड खेलते थे।
जी।
मुसलमानों को दबा के कि अगर तुम हमें वोट नहीं दोगे तो तुम्हें मार देंगे ये लोग, तो वो डर के मारे इनको वोट देता था। अब आपने तीन तलाक खत्म कर दिया, जिसने भी किया बहुत अच्छा किया, क्यों नहीं होना चाहिए था? ये कौन सा न्याय है कि उसको तलाक का राइट दे दिया, उसने जब मर्जी तलाक कर दे वो।
बिल्कुल। एग्जैक्टली।
तो क्या आप ह्यूमन राइट की बात करें, क्या औरतों की बात करे जा रहा है? बिल लाना है जी, हमें थर्टी फाइव परसेंट मिलना चाहिए औरतों को, क्या मतलब हुआ ये? जब तुम्हारे मुसलमान के, तो कौन मुसलमान का हितैषी है, मैं हूं या वो है? तीन तलाक चल रहा है, हलाला चल रहा है, फिर हाँ तो फिर ये सब क्या है?
जी। गंभीर विषय रहा है। बिल्कुल।
Dalmia साहब, एक अहम सवाल और आपसे आखिरी मैं चलते चलते लेना चाहूँगा। फ्यूल का प्राइस हाइक लगातार हो रहा है। आज के समय में बात करूँ तो पेट्रोल की कीमतें अब तक के सबसे ज़्यादा हैं सर,
कम। पेट्रोल की सबसे ज़्यादा है, क्रूड की सबसे कम है।
क्रूड की सबसे कम है। क्या सरकार का फेलियर है ये कि क्रूड ऑयल इतना सस्ता है लेकिन पेट्रोल के रेट इतने ज़्यादा हो गए हैं कि वो सौ रुपये को छू रहे हैं?
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, सरकार को अपनी व्यवस्था चलाने के लिए टैक्स चाहिए, तो टैक्स चाहे पेट्रोल पे लगाओ चाहे गेहूं पे लगाओ, सवाल ये है अगर मैं पेट्रोल पे टैक्स लगाता हूँ और वो पैसा मैं किसान को छः हज़ार रुपये देता हूँ तो कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी है बतला दीजिए।
जी।
अगर पेट्रोल
लेकिन डीजल का इस्तेमाल किसान करता है तो डीजल को टैक्स फ्री कर देना चाहिए।
डीजल तो उसको हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है, जो कॉमन आदमी के लिए जो चीज़ें हैं उसको कम टैक्स लगना चाहिए।
नहीं, दरअसल इस बात का जिक्र इसलिए किया गया कि इससे पहले की सरकारों में जब इस तरह से रेट बढ़ते थे तो लगातार इसी पार्टी जिसकी सरकार है अभी, भारतीय जनता पार्टी के लोग सड़कों पर उतरते थे, प्रदर्शन करते थे।
बिल्कुल ठीक है, ये तो हमेशा ऐसा होता है कि जब आप अपोजिशन में हैं तो कुछ और बोलते हैं और जब सरकार में आते हैं तो आप कुछ और करते हैं।
जी।
ये तो नियम है और ये अच्छी बात नहीं है, पर ये होता है, सही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। वाकई सही कहा डालमिया साहब ने कि विपक्ष में बैठना और सरकार चलाना दोनों में बड़ा अंतर होता है। विपक्ष में बैठकर सवाल खड़ा करना बेहद आसान है और सत्ता में रहकर उसको लागू करना, उसको फॉलो करना बड़ा मुश्किल। फिलहाल के लिए बस इतना ही। नमस्कार,
जय हिंद।
जय हिंद।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.